फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल sabkesab पर। आज के इस photoshop के tutorial में हम लोग सीखने वाले हैं photo editing करने के बाद आप फोटो को cinematic बनाना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है, दो तीन स्टेप में आप इसको कर सकते हैं। जैसे इस फोटो के लिए मैं कुछ चीज़ें अप्लाई करने जा रहा हूं, आप वीडियो को पूरा देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले हमें जाना है एडजस्टमेंट लेयर पर। यहाँ देखें एडजस्टमेंट लेयर है, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से सिलेक्ट करना है चैनल मिक्सर। यहाँ पर आप आ जाइए चैनल मिक्सर पर। ये चैनल मिक्सर ओपन करने के बाद आपको आउटपुट चैनल में आना है और यहाँ देखें रेड सेलेक्टेड है, इसको क्लिक करके ओपन करना है और यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है ग्रीन। ग्रीन सेलेक्ट करने के बाद देखें ग्रीन यहाँ हंड्रेड परसेंट है, आपको ग्रीन कम करना है। फोटो का लुक जैसा हो, जैसे इसमें ग्रीन ज़्यादा है तो मुझे ग्रीन कम करना होगा, तो इसको हम लोग यूज़ करने वाले हैं नाइन्टी परसेंट। और उसके बाद आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है ब्लू, और ब्लू को हम लोग बढ़ा देंगे, यहाँ से वन हंड्रेड ट्वेंटी परसेंट यूज करने वाले हैं। अब आप इसको क्लोज कर दें। अब दोबारा जाना है एडजस्टमेंट लेयर पर और यहाँ से इस बार आपको ओपन करना है कर्व्स, इसको ओपन करें और यहाँ आने के बाद आपको सिलेक्ट करना है ये आई ड्रॉपर टूल। लेकिन इस आई ड्रॉपर टूल को सिलेक्ट करने से पहले आप जो चैनल मिक्सर आपने ओपन किया था उसको आप क्लोज कर दें फिलहाल के लिए। और उसके बाद यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है ये फर्स्ट वाला आई ड्रॉपर टूल, ये शेडो के लिए होता है, तो आप इसको ओपन करें क्लिक करके। क्लिक कर लेने के बाद अब आपको यहाँ इमेज के अंदर आना है और क्लिक करना है आपको किसी भी ब्लैक एरिया पर। तो मैं यहाँ से क्लिक करने वाला हूँ इस हेयर वाले लोकेशन पे। यहाँ क्लिक करते के साथ इसका लुक बिल्कुल चेंज हो जाएगा, आप देख सकते हैं ऐसा लुक चेंज हो गया है। अब आपको यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं करना है। अब आपको जाना है लेयर पैनल में। लेयर पैनल में आने के बाद आप इसके नॉर्मल मोड को चेंज करेंगे। नॉर्मल मोड को चेंज करके आपको यूज करना है पिन लाइट और इसके फिल को कम कर देना है। यहाँ से फिल को आप कम करेंगे ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट। अब उसके बाद यहाँ चैनल मिक्सर के आई बॉल को जो हमने क्लोज किया था इसको ऑन करते हैं और यहाँ ऑन करने के बाद आप इसके फिल कलर को थोड़ा सा कम करेंगे। जैसे ये हंड्रेड परसेंट है, इसको फिलहाल हम लोग नाइन्टी परसेंट यूज करने वाले हैं। और अब आपको जाना है टॉप लेयर पर। यहाँ आने के बाद आपको फिर से जाना है एडजस्टमेंट लेयर पर। इस बार आपको यूज करना है सॉलिड कलर। ये सॉलिड कलर सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ से कोई ब्राउन कलर इस तरह से लेना होगा, ऐसा कुछ कलर आप लें। और उसके बाद आप इस लेयर पर डबल क्लिक करके लेयर स्टाइल ओपन कर लें। तो यहाँ से डबल क्लिक करेंगे और लेयर स्टाइल ओपन करेंगे। लेयर स्टाइल ओपन हो जाने के बाद आपको ये जो अंडरलाइंग लेयर दिख रहा है, यहाँ से आपको ये व्हाइट स्लाइडर को ड्रैग करके लेफ्ट की तरफ लेकर आना है। इस तरह से ड्रैग करके आपको लेफ्ट लाना है। इससे आपका जो मेन सब्जेक्ट है वो दिखना शुरू हो जाएगा। जब आपका मेन सब्जेक्ट दिखने लग जाए तब आपको इसे ब्रेक करना है। ब्रेक करने के लिए आप ऑल्ट प्रेस करके इसको ब्रेक करेंगे ऐसे।
और उसके बाद ये जो स्लाइडर है इसको बिल्कुल ब्लैक में ले जाकर आप मिक्स कर दीजिए और इस वाले स्लाइडर को थोड़ा सा एडजस्ट कर लें जहां पर आपको लगे बेस्ट लुक आ रहा है, और यहाँ से आप ओके कर दें। अब आप इसके फिल को कम करेंगे, यहाँ से हम लोगों को 20% से ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, ऑलमोस्ट 20%। अब आप देख सकते हैं फोटो बिफोर एंड आफ्टर, तो ये है photo before and after, before and after. अब इसको किसी लोकेशन पे ले जाने के लिए इसका एक स्नैपशॉट लेंगे, control shift alt and E press करके स्नैपशॉट लिया। स्नैपशॉट लेने के बाद जहां पर भी पेस्ट करना चाहते हैं उसके लिए फोटो ओपन करें। जैसे इस फोटो को हमने इस तरह से ओपन किया हुआ है और यहाँ लाने के बाद इसको पेस्ट कर दिया इसके ऊपर। तो इस तरह से आप किसी भी फोटो को cinematic लुक दे सकते हैं। बहुत ही सिंपल स्टेप में इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। आई होप इस tutorial से आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा हुआ होगा। अगर आप चाहते हैं photoshop को डिटेल्स में सीखना तो आप मेरे प्रीमियम कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए हमने अपना कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप जब चाहें मुझे कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। और किसी तरह का कुछ कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में बताइए, उसका सॉल्यूशन ज़रूर लेकर आऊँगा। और आखिर में आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.